बिहार का झंझारपुर लोकसभा सीट कई मायनों में देश के दूसरे लोकसभा सीटों से अलग है। समाजवाद की प्रयोग भूमि के तौर पर प्रसिद्ध इस सीट पर होने वाली राजनीति बिहार के अन्य सीटों के मुकाबले एकदम अलग रही है। जब से यह लोकसभा सीट अस्तित्व में आया है, तब से यहाँ की सियासत पिछड़े अति पिछड़ों के बीच घूमती रही है। तो आज हम बात कर रहे हैं बिहार के झंझारपुर लोकसभा सीट की। झंझार और पुर दो शब्दों के मिलने से बना है झंझारपुर। झंझार का माने है वर्षा का बेग और पुर का अर्थ यहाँ भरी पूरी नदियों से है। तेज बेग वाली अपार जलराशि लेकर चलने वाली नदियों की भूमि। नेपाल की सीमा से सटे बिहार के इस हिस्से में हिमालय की तराई से बहने वाली अनेक नदियों का पानी आता है। खास तौर पर कमला और बलान नदियां इस धरती को सदियों से सिंचित करती रही हैं। यहाँ की प्राकृतिक सुंदरता और घनघोर हरियाली बरबस आकर्षित करती है। झंझारपुर कांस्य के बर्तन बनाने के लिए भी प्रसिद्ध है। प्राकृतिक सुंदरता को समेटे झंझारपुर बिहार के मधुबनी जिले का एक अनुमंडल है। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर जगन्नाथ मिश्र इसी सीट से पांच बार विधायक चुने गए थे और एक बार सांसद भी। डॉक्टर जगन्नाथ मिश्र तीन बार राज्य के मुख्यमंत्री रहे थे, इसीलिए इस इलाके के लोग इसे सीएम का गांव भी कहते हैं। झंझारपुर पहले मधुबनी लोकसभा क्षेत्र के अंदर ही आता था, लेकिन 1972 में यह एक अलग लोकसभा सीट बनकर सामने आया। इस सीट के अस्तित्व में आने के बाद से तेरह बार लोकसभा के चुनाव हो चुके हैं, जिसमें से ग्यारह बार इस सीट का प्रतिनिधित्व पिछड़े या अति पिछड़े वर्ग के सांसद करते रहे हैं। 1972 में इस सीट पर हुए चुनाव में कांग्रेस के कद्दावर नेता डॉक्टर जगन्नाथ मिश्र ने जीत हासिल की। हालांकि 1977 में जनता पार्टी की लहर में यह सीट कांग्रेस से छिन गई और भारतीय लोक दल के धनिक लाल मंडल झंझारपुर से सांसद चुने गए। 1980 के चुनाव में भी धनिक लाल मंडल ही संसद पहुंचे, लेकिन उस समय उनकी पार्टी जनता पार्टी सेकुलर हो गई थी। उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा गांधी की हत्या के बाद सहानुभूति लहर में कांग्रेस ने एक बार फिर इस सीट पर कब्जा कर लिया। तब गौरी शंकर राजहंस यहां से जीतकर संसद पहुंचे। उन्नीस सौ नवासी में यहां सियासत की हवा बदल गई। 1974 आंदोलन से निकले चर्चित समाजवादी नेता देवेंद्र प्रसाद यादव जनता दल के टिकट पर यहां से चुनाव जीते और लगातार इक्यानवे और छियानवे के आम चुनाव में जीतकर जीत की हैट्रिक लगाई। उन्नीस सौ अंठानवे में झंझारपुर से राजद नेता सुरेंद्र प्रसाद यादव सांसद चुने गए, लेकिन उन्नीस सौ निन्यानवे में एक बार फिर देवेंद्र प्रसाद यादव यहां से चुनाव जीत गए। 2004 में देवेंद्र यादव राजद के टिकट पर संसद पहुंचे। 2009 में इस सीट पर JDU ने कब्जा कर लिया। तब मंगनी लाल मंडल राजद के देवेंद्र यादव को हराकर संसद पहुंचे। झंझारपुर में पहली बार कमल खिला 2014 में, जब वीरेंद्र कुमार चौधरी भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़े और भाजपा का झंडा बुलंद किया।
2019 में यह सीट फिर एक बार JDU के पास चली गई और JDU नेता रामप्रीत मंडल यहां से सांसद चुने गए। तो इस तरह झंझारपुर सीट से मौजूदा सांसद हैं रामप्रीत मंडल। तो आपने देखा कि झंझारपुर लोकसभा सीट से 1972 से लेकर अब तक अनेक कद्दावर नेताओं ने संसद तक का सफर पूरा किया। सबने अपनी राजनीति खूब चमकाई, लेकिन झंझारपुर की जनता आज भी अपने को ठगा महसूस करती है। कमला बलान नदियों में हर साल बाढ़ से आने वाली तबाही, सूखा, जर्जर सड़कें, बंद पड़ी चीनी मिलें लोगों की जिंदगी कठिन बनाती हैं। तो बंद पड़ी चीनी मिलों को चालू करने और झंझारपुर को स्वतंत्र जिला घोषित करने की मांग यहाँ के लोगों का मुख्य मुद्दा है। रोजगार के लिए खेती के अलावा दूसरा कोई विकल्प नहीं है। हर साल यहाँ से सैकड़ों लोग रोजगार की तलाश में पलायन करते हैं। उच्च शिक्षा के लिए भी छात्रों को दूसरे शहर जाना पड़ता है। जितने सरकारी स्कूल और कॉलेज हैं वहाँ शिक्षकों की भारी कमी है। तो जाहिर है अलग लोकसभा क्षेत्र बनने के बाद अनेक राजनेताओं को संसद जाने का मौका तो मिला, लेकिन क्षेत्र की जनता जहां उस समय थी आज भी वहीं पर है। जनता के सवालों पर झंझारपुर में कभी चुनाव नहीं हुए। हर बार जातीय गोलबंदी और जोड़ तोड़ के बल पर चुनाव लड़े गए और जीते गए। तो झंझारपुर को जीतने के लिए सबसे बड़ा हथियार है जातीय समीकरण बैठा लेना। झंझारपुर लोकसभा क्षेत्र में विधानसभा की छह सीटें आती हैं। खजौली, बाबूबरही, राजनगर, झंझारपुर, फुलपरास और लौकहा। 2020 के विधानसभा चुनाव में इन छह सीटों में से तीन पर भाजपा का कब्जा है, दो पर JDU और एक पर RJD ने जीत हासिल की है। सामाजिक समीकरण के लिहाज से देखें तो झंझारपुर संसदीय क्षेत्र यादव, ब्राह्मण और अति पिछड़ा बहुल इलाका है। जातीय समीकरण की बात करें तो झंझारपुर संसदीय क्षेत्र में मुस्लिम मतदाता दो लाख अड़सठ हजार है तो यादव दो लाख पैंसठ हजार। इसी तरह इस लोकसभा क्षेत्र में दलित मतदाता दो लाख इकसठ हजार हैं तो ब्राह्मण वोटर दो लाख हैं। झंझारपुर में भूमिहार पचास हजार, राजपूत पचास हजार और कायस्थ दस हजार हैं। यहाँ वैश्य लगभग एक लाख पचास हजार, धानुक दो लाख चालीस हजार, कुर्मी कोयरी साठ हजार और मल्लाह अस्सी हजार हैं। अन्य मतदाता करीब तीन लाख के आसपास हैं। तो यहाँ सारी राजनीतिक पार्टियां इसी समीकरण पर काम करती हैं और उन्हें इसके बदले ही सफलता हासिल होने का भान रहता है। डॉक्टर जगन्नाथ मिश्र और गौरी शंकर राजहंस को छोड़ दें तो इस सीट का प्रतिनिधित्व हमेशा से पिछड़े और अति पिछड़े सांसद ही करते रहे हैं। 1972 से 2019 तक हुए 13 चुनावों में 11 बार इस सीट का प्रतिनिधित्व पिछड़ा या अति पिछड़ा वर्ग के सांसदों ने किया है।
पार्टी कोई भी हो, लहर कैसी भी हो, मगर उम्मीदवारों के चयन में कोई भी पार्टी इस फैक्टर को दरकिनार नहीं कर सकती। तो झंझारपुर में भी 2024 के दंगल की तैयारी शुरू हो गई है। हर पार्टी अपने अपने पहलवानों को अखाड़े में उतारने के लिए हर तरह की कोशिश करने में जुट गया है। तो कौन होगा किस पार्टी का पहलवान, आइए एक नजर डालते हैं। जाहिर है इस सीट पर JDU का कब्जा है और रामप्रीत मंडल यहां के मौजूदा सांसद हैं। ऐसे में आईएनडीआईए गठबंधन की ओर से रामप्रीत मंडल की दावेदारी सबसे ज्यादा मजबूत है। लेकिन रामप्रीत मंडल की दावेदारी को चुनौती देने के लिए तैयार खड़े हैं झंझारपुर से पांच बार सांसद रह चुके कद्दावर समाजवादी नेता देवेंद्र प्रसाद यादव। देवेंद्र यादव फिलहाल राजद के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं। हालांकि देवेंद्र यादव ने कुछ वर्ष पहले अपनी पार्टी समाजवादी जनता दल डेमोक्रेटिक बना ली थी, लेकिन 2019 के लोकसभा चुनाव के बाद उन्होंने अपने दल का राजद में विलय कर दिया। झंझारपुर से पांच बार सांसद रहे देवेंद्र यादव पिछली बार 2019 के चुनाव में भी इस सीट से चुनावी रण में उतरे थे, मगर चौथे नंबर पर रहे थे। इस बार देवेंद्र यादव राजद से टिकट पाने की होड़ में हैं। उधर राजद में एक और नाम खूब चर्चा में है, मधुबनी इलाके में अपना खास धमक रखने वाले कद्दावर नेता गुलाब यादव। गुलाब यादव पिछली बार बिहार एमएलसी चुनाव 2022 में राजद से बगावत कर अपनी पत्नी अंबिका गुलाब यादव को निर्दलीय मैदान में उतारकर चुनाव जितवा चुके हैं। गुलाब यादव की बेटी बिंदु यादव भी मधुबनी जिला परिषद की अध्यक्ष हैं। गुलाब यादव की क्षेत्र में अपनी खास धमक है। खबर यह भी है कि एमएलसी चुनाव के समय गुलाब यादव की राजद से जो अदावत शुरू हुई थी वो अब खत्म हो गई है। पार्टी ने उन्हें वापस ले लिया है। ऐसे में इस बार झंझारपुर सीट अगर राजद को मिला तो गुलाब यादव की दावेदारी सबसे ज्यादा मजबूत दिखती है, क्योंकि पिछली बार 2019 के लोकसभा चुनाव में भी वे इस सीट से राजद के उम्मीदवार थे। कहा तो यह भी जा रहा है कि गुलाब यादव हर हाल में राजद से टिकट चाहते हैं। अगर उन्हें टिकट देने में कोई if and but होता है तो ऐसे में वो अपनी बेटी बिंदु यादव के लिए भी एड़ी चोटी एक करेंगे। बहरहाल टिकट की मारामारी अभी जारी है। दरअसल झंझारपुर सीट JDU का रहेगा या फिर राजद को, इसको लेकर असमंजस की स्थिति बनी हुई है। उधर एनडीए में जो नाम सबसे ज्यादा चर्चा में है वह है वीरेंद्र कुमार चौधरी की। वीरेंद्र कुमार चौधरी 2024 के चुनाव में भाजपा को जीत दिलवा चुके हैं। 1974 आंदोलन के समय से सक्रिय नेता हैं। पहले नीतीश कुमार के साथ थे। वर्ष 2000 में झंझारपुर विधानसभा से चुनाव लड़ चुके हैं। 2004 में विधान पार्षद बने और विधान परिषद में JDU के मुख्य सचेतक रह चुके हैं। क्षेत्र की जनता में साफ सुथरी छवि है और लोकप्रिय हैं। ऐसे में वीरेंद्र चौधरी की दावेदारी मजबूत दिखती है। लेकिन वीरेंद्र कुमार चौधरी की दावेदारी को सबसे बड़ी चुनौती मिलने वाली है बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर जगन्नाथ मिश्र के पुत्र पूर्व मंत्री नीतीश मिश्रा से। नीतीश मिश्रा के पिता की बनाई हुई इस जमीन पर उनके लिए अनेक अनुकूल बातें हैं। एक तो नीतीश मिश्रा झंझारपुर विधानसभा से चार बार विधायक रह चुके हैं। पढ़े लिखे और साफ सुथरी छवि वाले नेता हैं। सवर्ण वोटरों में अच्छी पकड़ है और भाजपा में भी कद ठीक ठाक है। ऐसे में चर्चा का बाजार गर्म है कि इस बार झंझारपुर से नीतीश मिश्रा ही अखाड़े में उतरेंगे। हालांकि ये इतना आसान भी नहीं लगता। बगल के दरभंगा सीट पर पहले से ही ब्राह्मण समाज से आने वाले गोपाल जी ठाकुर सांसद हैं, इसलिए जातीय समीकरण को देखें तो नीतीश मिश्रा को झंझारपुर से टिकट तभी मिल सकता है जब दरभंगा से गोपाल जी ठाकुर का टिकट कट जाए या फिर वो सीट एनडीए के किसी अन्य सहयोगी दल को चली जाए। इसके अलावा एक चर्चा ये भी है कि अगर JDU के हाथ से ये सीट राजद के पास जाती है तो वर्तमान सांसद रामप्रीत मंडल भी सीट बचाने की लड़ाई में बीजेपी का रुख कर सकते हैं। बीजेपी पिछड़े अति पिछड़ों की वर्चस्व वाली इस सीट को हर हाल में जीतना चाहती है। इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने झंझारपुर में एक विशाल रैली की। बिहार के झंझारपुर में रैली का मतलब है कि बीजेपी इस इलाके में मजबूत पकड़ बनाना चाहती है। तो बड़े दिलचस्प मोड़ पर है झंझारपुर के सियासी दंगल की कहानी। चुनाव आने से पहले अभी और कई मोड़ आने वाले हैं झंझारपुर में। तो जुड़े रहिए Live Bihar के साथ। Live Bihar पर अगली कड़ी में हम किसी और लोकसभा क्षेत्र के सियासी दंगल की दिलचस्प कहानी लेकर हाजिर हो जाएंगे। देखते रहिए live Bihar.
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।